प्रियो विभ्यारतियों आज से की ओल्लाइन पटसाला में आपका स्वागत है अब हम हरात्मक स्रेडी पर बेट क्वेश्चन्स को सोल करेंगे तो देखिए इसी स्रेखला में हम प्वशन लेते हैं और प्वशन है यदि ए बी सी डी हरात्मक स्रेडी में है तब देखिए ए बी सी डी हरात्मक स्रेडी में है तब पहला आपके पास उप्शन है ए बी ग्रिट दैन सी डी दूसरा उप्शन है ए सी ग्रिट दैन बी डी और उसके बाद सी ओप्शन है आपके पास ए डी ग्रिट दैन बी सी और डी ओप्शन है आपके पास इनमेज से कोई नहीं और ये प्शन बहुत बार एक्शांज में आता रहता है तो ध्यान से समझना है कि इस टाइप के क्वश्चन को किस परकार से हल करते हैं एक बार मैं आपको इस प्वशन का हरात्मक स्रेडी से कैसे सोल होगा वो बता देता हो उसके बार मैं आपको इस question का 100 ट्रिक भी बगाऊंगा जिसमें आप इस question को केवल दो लाइन में खतम कर दोगे तो देखिएगा जहां देना है A, B, C, D किसमे है? हरात्मक स्रीडी में है यह आप उने बगा दिया कि A, B, C, D किसमे है? हरात्मक स्रीडी में है अब हरात्मक स्रीडी में है तो इसका concept जानिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ अभी आपको थोड़ देरे पहले या पिछले वीडियो में मैंने बताया था क्या था? 6, 8, 12, 24 किसमे होंगे? हरात्मक स्रीडी में होंगे और ऐसा लिखने के बाद क्या करोगे? 1.26 पहला पहले के बराबर और दूसरा दूसरे के बराबर और तीसरा तीसरे के बराबर ऐसे ही चोथा चोथे के बराबर अब जो A, B, C, D की वैल्यूज है इनको आप इने उप्संस में रखके देखिए और जो उप्संस अडिस्पाई कर देगा वही आपका अंसर होगा तो देखिएगा किस प्रकार से करना है? पहला उप्सं क्या है? A, B, greater than का C, D यह उप्सं है तो A का वैल्यूज क्या है? 6 B का वैल्यूज क्या है? 8 greater than C का वैल्यूज क्या है? 12 और इसका वैल्यूज क्या है? आप इसे सोल करिए क्या हैगा? 6 और 8 और उसके बाद आप इसे करो 8 और यह अब देखो 48 गर्ड़ा है या 2, 2, 2, 8, 8 बड़ा है तो यह क्या आगया? false condition है 288, 48 से बड़ा होता है इसलिए यह क्या है? false statement है पिछलते हैं option B क्या है? AC greater than BD है और AC को देखिए A का value 6 और C का value 12 greater than क्या होगा? B और D है B का value क्या है? 8 और C का value D का value यह आगया 24 तो आप इसे क्या अगर होगे? देखो आपने A का value रखा 6 C का value रखा 12 greater than यह आगया अब यह कितना होता है? बेटर और greater than क्या होगा? 24 अठा क्या होता है? 192 तो बेटर क्या होता है? चोटा होता है जब इसमें क्या है? greater than है तो यह हमारा क्या है? false statement होग लिए? यह भी false होगया और उसके बाद आप देखिए C option पर जाएए आप सीदे C option को देखिए आप C option कैसे करेंगे? C option पर गए तो A का value क्या लिखाया अभी आपको मैंने? A का value 6 और D का value 24 greater than 8 गुना 12 इसको सोल करो 144 greater than क्या 96 और यह आपका क्या है? सत्य है और जब सत्य है तो हमारा option पहुंसा हो गया C correct हो गया इस प्रकार से हमें इस question का एक तरीका जान लिया है जब question में A, B, C, D सभी आपको रात्मक सेड़ी में दिये तो आपने उनको 6, 8, 12, 24 के question को सोल कर दिया अब इसका आप second method भी लगे हाँ देख ली थी जिसमें आपको बिल्कुल भी कुछ नहीं लिखना केवल और केवल जैसा मैं बोल रहा हूं ऐसे का ऐसा लिखना है second method और मैं आपको एक बात clear कर दूँ जब आप इन questions को आपकी जब आप इन questions को आपकी कोपी में करें उस time कीन से चार बार वीडियो को जरूर देखना देखिएगा A B C D आप यू लिखे और वो इसके greater than zero करतें बस उसके बाद मुख्य विक्रण क्या है A D माइनस लगाओ और बचके उन दोनों को multiply कर दो यह आगया greater than zero तो आप कहा लिखोगे A D greater than का B C इस प्रकार से आप उन्हें को उप्सन नुम्बर कोई सा करक्ट हुआ सी गुआ के नहीं हुआ आप चाहे तो यह में थाड़ी यूज कर सकते हैं और चाहे वो कर सकते हैं यह सोट्रिक है और वो भी सोट्रिक थी लेकिन वो हल्की सी ठीक लंबी थी और उस पे हमने HP का यूज किया यहाँ पर हमने HP का यूज ना करके determined यानि सानिक का यूज किया है तो आप ऐसा भी कर सकते हो केवर और केवर जो मुख्य विकरण है उनको multiply करके minus और बचिए उनको multiply करके जीरो से greater than दिखा दो और आप इसे पक्षानाल करके सोल कर दो इस परकार से आप ने उपसर दूमबर सीक्रिप कर दिया है और यह question भी आपका बोल चुका है